नमस्कार, मैं हूं जूली, आप इस वक्त देख रहे हैं The India Top. आज 5 फरवरी है और कल यानी कि 6 फरवरी से कोरोना की तीसरी लहर को लेकर के जो गाइडलाइंस लागू है उसकी अवधि समाप्त होने वाली है। ऐसे में Crisis Management आज बैठक करके फैसला लेगी कि क्या पाबंदियों में छूट दी जाएगी या फिर अभी भी जो पाबंदियां लागू हैं उसे बरकरार रखा जाएगा। आपको बता दें कि लगातार कोरोना के मामलों में कमी दर्ज की जा रही है और इसी बीच बीते दिनों शिक्षा मंत्री का ये बयान भी आया था कि जो सभी शिक्षण संस्थान हैं, चाहे कॉलेज हो या फिर स्कूल हो, उन सभी को 100% उपस्थिति के साथ खोल दिया जाएगा। हालांकि उन्होंने ये भी कहा था कि इस पर अंतिम फैसला जो है वो Crisis Management की बैठक के बाद ही लिया जाएगा। कल Crisis Management की बैठक बुलाई गई थी, लेकिन कल कोई फैसला नहीं लिया गया और आज एक बार फिर से Crisis Management की बैठक होने वाली है और इसमें क्या कुछ फैसला लिया जाएगा ये बैठक के बाद पता चलेगा। आपको बता दें कि राज्य में कोरोना संक्रमण की स्थिति का आकलन करने के लिए शुक्रवार को मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की अध्यक्षता में Crisis Management समूह की बैठक हुई थी, जिसमें कोरोना संक्रमण की स्थिति पर विस्तृत चर्चा हुई, लेकिन बैठक में प्रतिबंधों के बारे में कोई निर्णय नहीं लिया गया। cmg बैठक आज फिर से होगी। बता दें कि राज्य में कोरोना संक्रमण के कारण 6 फरवरी तक कई तरह के प्रतिबंध लगा दिए गए थे। एक तरीके से पार्शियल लॉकडाउन लगाया गया था, जिसमें मुख्य रूप से राज्य की शिक्षण संस्थाएं बंद है। शुक्रवार को हुई बैठक में बंद शिक्षण संस्थानों को खोले जाने के संबंध में निर्णय लिए जाने का कयास लगाया जा रहा है। दरअसल शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने 7 फरवरी से राज्य के सारे शिक्षण संस्थान खोले जाने की बात कही थी और उन्होंने कहा था कि विभाग पूरी क्षमता के साथ शिक्षण संस्थान खोलने के लिए पक्षधर है, जिससे ऑफलाइन कक्षा की व्यवस्था फिर से बहाल हो जाएगी। हालांकि उन्होंने कहा था कि इसका अंतिम निर्णय जो है वो Crisis Management की बैठक के बाद ही लिया जाएगा, लेकिन जिस तरीके से स्थिति है राज्य में, जिस तरीके से लगातार कोरोना के मामलों में कमी दर्ज की जा रही है, तो ऐसे में लगता है कि जो भी प्रतिबंध लगाए गए थे, चाहे वो जिम को लेकर के बात करें या फिर पार्क या फिर मॉल, सभी जगह से ये प्रतिबंध हटा दिए जाएंगे, क्योंकि धीरे-धीरे जो स्थिति है वो सामान्य होने लगी है। और ऐसे में सबसे ज़्यादा जो सबकी उम्मीदें लगी हुई हैं वो है शिक्षण संस्थानों को लेकर के। लगभग एक साल से जो बच्चे हैं वो ऑनलाइन क्लासेस कर रहे हैं और ऐसे में उनकी पढ़ाई पर भी इसका असर पड़ रहा है। तो शिक्षा मंत्री ने कहा था कि 7 फरवरी से सभी स्कूल और कॉलेजेस को खोल दिया जाएगा और 100% उपस्थिति के साथ खोला जाएगा। इसके साथ ही आपको बता दें कि प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने एक तरीके से चेतावनी दी थी, धमकी दी थी कि अगर नहीं खोला जाता है तो इससे उनके रोजगार पर असर पड़ रहा है, इसकी वजह से वो लोग हड़ताल पर भी जा सकते हैं। और इन सबको देखते हुए आज जो Crisis Management की बैठक होने वाली है उसमें स्कूल को खोलने को लेकर के अहम फैसला लिया जा सकता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। इसी तरीके की तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए The India Top. धन्यवाद।